सोगाजी सर्दियों का सीजन है जैसा कि आप जान रहे हैं और में यहां पर यमुने की किनारे हूं और वाकि आप लोग समझ सकते हैं किसलिए आया हूंगा तो आप देख सकते हैं आप पे ओसी ओस पड़ी हूई है मचे की ठंड है और ये बाबा जो है आप देख आना पे जो हो मचलु पकड़ रहे हैं और जहां जहा तक आपकी नजर जाएगी वहां वहां पूरी नदी ही नदी है और देख सकते आप कितनी बड़ी है I think गहराई भी जाद होगी क्योंकि मैं इस पर भी एक विवार ना तैरा हूं ना ही आया हूं तो पहली बार यहां पर आया हूं गाइस और आप यह देख सकते हैं जो है चोटे-चोटे कुछ हैं पड़े हुए हैं तो यह साल मचली पाड़ने के लिए है जब मचली जो है खाने को खीचेगी नीचे तो आटमाटिक नीचे होगा तो उसको पता चल जाएगा तो पकड़ लेगा ऐसा को सिस्टम है और यह नाव भंगार पर पड़ी हुई है और यह देख सकते हैं गाइस बालू निकाली जा और सपलाई होते हैं काफी लंबे-लंबे जगहों पर और यह नाव जो है बाढ़ के सामयागाय हां यहां तक पानी आगा जाता होगा इसलिए रचेख सेंधे बालू तो हमें मिट्टी यहां सखानी जाएं तो यहां पर और जार्गीपहन डार्माटिक गाली शेंदे काली और यह नाओ आप कभी नाओ में घूमे हैं अगर घूमे हो तो हम भी पताना क्योंकि हमने तो कई बार सावारी कर चुकी है बहुत लोग हैं जो कि नाओ की सावारी नहीं किये होंगे प्रीम इसको उताईएगा और हमारे साथ यहां पर झाल अषपित कि सकते सावारी कर झालियाएगा, झाल यहां रजाभा और यहां ज जब